ऐसे इंटरनेट पे लिखा हुआ है कि लिव इन सिस्टम की तरह रहते हैं, जैसे शहरों के अंदर लड़का और लड़की साथ में रूम लेके रहते हैं और एक दूसरे को समझते हैं, उसके बाद शादी करते हैं, पहले बच्चा पैदा करना होता है, ऐसा हम पढ़ते हैं।
हाँ। नहीं,
दोस्तों, अरावली पर्वतमाला के इन जंगलों में रहने वाले गरासिया आदिवासियों के बारे में हम आज पूरा पूरा डिटेल से जानने वाले हैं। वो बातें जानने वाले हैं जो दोस्तों किताबों के अंदर नहीं बताई जाती है और हमें कहीं ना कहीं इंटरनेट के माध्यम से दो तीन जो चीज़ें हैं वो गलत भी हमें बताई जाती है, तो उनका भी आज इसी वीडियो में हम खंडन करने वाले हैं। आप देख सकते हैं कि हमारे साथ जुड़ चुके हैं इस प्रकार से दलपत सिंह जी गरासिया जो आदिवासी है और इन अरावली पर्वतमाला के जंगलों में ही ये आदिवासी जो है जनजाति रहते हैं, garasiya janjati. दोस्तों, गरासिया आदिवासी समाज के हमारे साथ में लेक्चरर साहब धर्माराम जी जुड़े हैं और ये अपने गरासिया समाज जो आदिवासी समाज इस अरावली पर्वतमाला श्रृंखला के बीच में जो रह रहे हैं, तो इनके रीति रिवाज, तौर तरीके और इनके समाज की बातें ये बताएंगे, कहाँ से इनकी उत्पत्ति हुई, किधर से ये गरासिया आदिवासी जो है वो शुरू से पूर्वज के टाइम कहाँ से उत्पन्न हुए, यहाँ कैसे आए, तो ये इनके बारे में कुछ जानकारी देंगे। दोस्तों, क्या आप भी औरों की तरह हजारों लाखों का कर्जा कर लिया है ऑनलाइन के चक्कर में? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आप गया हुआ पैसा वापस रिकवर भी कर सकते हैं और आपके ऊपर जितना भी कर्जा है ऑनलाइन के चक्कर में वो पूरा का पूरा आप क्लियर भी कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन के अंदर टेलीग्राम का लिंक है, वहां पर जाइए और पूरा विजिट कीजिए, आपको पूरा प्रोसेस पता चल जाएगा। और ऑनलाइन के अंदर जो आप बर्बाद हुए हो, हजारों लाखों का आपके ऊपर जो कर्जा हुआ है वो बिल्कुल चुटकियों में आप उसको क्लियर कर सकते हैं। तो आप जरूर टेलीग्राम जो चैनल है उसको ज्वाइन कीजिए और पूरा पूरा विजिट जरूर कीजिएगा।
हम वैसे तो मेरठ से उठे हुए हैं, मेरठ के राजघराने से।
अच्छा, अच्छा,
उस समय मुगलों के शासनकाल में हमारे साथ में आक्रमण हुए थे, तो आक्रमण के समय हमारे वंशज सब नष्ट हो गया था।
अच्छा,
साढ़े छः सौ साल तक हम लड़े मुगलों से, मुसलमानों के शासन में।
अच्छा, हाँ,
तो वहाँ से हमारी दादी पेट में तीन वर्ष के बच्चे को पेट में लेकर के वहाँ से भग करके निकली और निकल करके आकर के यहाँ नागदा में आकर के एक हरजी ब्राह्मण के वहाँ पुरोहित ब्राह्मण थे, तो नागदा गांव है, एमपी, यूपी और राजस्थान के त्रिकोणा बॉर्डर पे गांव बसा हुआ है।
अच्छा, अच्छा,
तो वहाँ पर आकर के हमारी दादी जी ने शरण ली उस ब्राह्मण के वहाँ। तो उस ब्राह्मण ने उसके चेहरा और उसकी लंबाई चौड़ाई को और उनको देख करके उससे ये मालूम पड़ा कि किसी राजघराने की महिला है। तो उसने शरण दी और वहीं रखे। और कुछ छः महीने के बाद में बच्चा जन्मा जो पेट में लेके आई थी, उनका नाम था बप्पा रावल।
अच्छा,
उसको बापरा कहते थे।
बाप
बापरा मतलब कोई उसके पर वंशज का नहीं है, इसलिए हमारे बापरा यानी बप्पा रावल।
हाँ। बापड़ा बप्पा रावल।
तो बप्पा रावल के वंश से हम वहाँ से निकले हैं। यहाँ आकर के नागदा में ब्राह्मण लोगों ने हमें बहुत सहयोग दिया, जब आज हमारा ब्लेड आज भी मौजूद है।
उस समय से वहाँ से हम निकल पड़े हैं और धीरे धीरे इन अरावली की श्रृंखला में होते होते इधर चित्तौड़ पर हमारा पड़ाव रहा है।
अच्छा।
वहाँ से बप्पा रावल जब बड़े हुए तो शादी हुई चंद्रगुप्त मौर्य की बेटी के साथ में।
अच्छा।
उनका बेटा नहीं था, बेटी थी, तो घर जमाई के रूप में चित्तौड़ पे रखे, बप्पा रावल को घर जमाई के रूप में रखे।
बेटी।
उसके बाद में हमें ये चित्तौड़ पे भी हमारे साथ में मुगलों ने आक्रमण किया पद्मिनी के लिए। नौ रोजा मांगते थे, नौ दिन रानियों को रखने के लिए, या शादी होने के बाद में नौ दिन रखवाते हैं।
हाँ। हाँ।
तो हम उनकी गुलामी को स्वीकार करना नहीं चाहते। हमने हमारी औरतों को कभी मुगलों के हाथों में नहीं दी। मर गए, हाथ से सुरा लगा के मर गई, आग में कूद के मर गई, जोहर कर लिया चालीस हजार रानियों ने एक साथ में। रानी तो क्या, वहाँ के हरिजन महिला भी उन्होंने भी नहीं दिया। हमारे शासनकाल में हमारे साथ में रहने वाले आम जनता ने भी नौ रोजे नहीं दिए। ये हमारे मेवाड़ का इतिहास रहा है।
हम फिर नीचे नीचे इधर आते गए तो शेष समाज से हम कट गए।
अच्छा।
बाकी जो जी जितना भी राजपूत समाज था उन समाजों से हम हट करके इन जंगल में रहने वाले भील गमेती इनके साथ में हमारा उठना बैठना चलन इनके साथ में ही रहना सहना हो गया।
अच्छा। ठीक है।
फिर इसमें अलाउद्दीन खिलजी ने आक्रमण किया। उस समय हमारे साथ में हम पहाड़ों में भगे अपनी औरतों को लेकर के, तो पहाड़ों में भील समाज के राणा पुंजा से राखी बंधन का रिश्ता किया और आधा राज्य उनको दे देंगे, ऐसे हमने हमारे समाज ने कह करके, हमारे परिवार वंशजों ने कह करके भीलों को भाई बना करके हम भीलों ने हमें सहयोग दिया और लड़ लड़ाई लड़ी और उनके साथ भीलों के साथ में हम रहते पहाड़ों में।
हाँ। हाँ। हाँ।
और पहाड़ों के साथ धीरे धीरे हम उस कल्चर में रहने से हमारे समाज में धीरे धीरे परिवर्तन आ गया।
हाँ।
और परिवर्तन उन पहाड़ों में रहते थे तो पहाड़ों में बोलते हैं गिरी में, तो गिरी में रहने से हम हमको बना दिया garasiya.
हाँ। garasiya.
यहाँ आकर के garasiya बने हैं, पहाड़ों को गिरी बोलते हैं।
पहाड़ों गिरी बोलते हैं।
तो गिरी में रहने से इन भील समाज के साथ में रहने से हमें garasiya लग गया वापस, यहाँ आके हम garasiya हो गए।
अच्छा। ठीक।
हाँ, ये और फिर उन्हीं उसी उन्हीं भील समाज के कल्चर के साथ में रहे तो न तो हम रहे भील, न रहे राजपूत और garasiya बन गए।
हाँ। हाँ। garasiya.
ये यहाँ आकर के हमारी स्थिति। तो गरासियों में भी बड़ी जातियाँ दो तीन हैं।
अच्छा।
ऐसे आ, हम जो रायदरा लगाते हैं, जो हम सिसोदिया वंश से।
हाँ। हाँ।
तो सिसोदिया वंश में हमारी दो तीन जातियाँ होती हैं, गहलोत भी होते हैं, गिल भी होते हैं और garasiya भी, garasiya में रायदरा भी। रायदरा हमारा लगा, हम वहाँ से इधर से भगते भगते वापस बांसवाड़ा तरफ गए तो बांसवाड़ा के पास एक रायपुर गांव है, वहाँ जा कर के बसे तो हमारा रायदरा हुआ। वासिया हुआ कि वासिया जो बांस के पेड़ में रानी का झूले में बच्चे को झुलाया था तो उसे उस, उसको बांसिया रखा जाति का नाम,
हाँ। हाँ, उसके आगे वो जो वंशज हुआ वो बांसिया हो गया।
बांसिया जाति हो गई। ये हमारा परंपरा का रहा है।
अच्छा।
यही कारण रहा है। इतिहास के कालखंड में मैं आपको यूँ बता दूं कि जब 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 ये स्थितियां विकट आई और फिर मुगलों के बाद में अंग्रेज आए, तो फिर इन जंगलों में बस बसने के कारण हमारी कुछ समस्याएं खड़ी हो गई। जैसे चौरासी प्रकार के लाग बाग लेने लग गए थे और उस लाग बाग को पूर्ति नहीं कर पाए, तो कुछ हमारे समाज में ऐसा, हमारे देवला के अंदर सबसे पहले बड़े मेले का एक आयोजन वहाँ के संत और ब्राह्मणों ने एक स्थापना कर दी थी कि आपके समाज के लिए कोई समस्या खड़ी होगी तो एक मेले का आयोजन कर लेते हैं।
हाँ।
और महादेव जी का बड़ा स्थान है, वहाँ वो मेला बैसाख पूर्णिमा के दिन भरता है वहाँ, और उस मेले के आयोजन के बाद में सभी समाज के लोग इकट्ठे होते हैं, हमारा मेल मिलाप भी होता है, कई रिश्ते नाते जोड़ने उधर मेले में जुड़ जाते हैं।
अच्छा। मेले में जुड़ जाते हैं। अच्छा।
वो एक हमारे एक गोपनीयता से रखी हुई थी।
अच्छा।
और दूसरा इस एरिया के अंदर हम देखते हैं आज भी हमारे महाराणा प्रताप के समय से ही हमारे ये एक प्रण लिया हुआ है कि किसी विदेशी व्यक्ति को हम किसी प्रकार की गोपनीयता हमारे समाज के बारे में हम किसी को कम जानकारी देते हैं, बताएंगे नहीं।
हम्म, बताएंगे नहीं।
जो हमारी व्यवस्था चल रही है उसी के अनुसार हम चल रहे हैं।
चल
फिर गोपनीयता का ये भी कारण था कि मुगल कभी ढूंढ रहे थे महाराणा प्रताप के बारे में कुछ जानकारी लेने के लिए, तो ऐसा एक सबक लिया होता है कि अनावश्यक किसी को हम जानकारी बाहर वालों को नहीं देंगे।
नहीं देंगे, नहीं देंगे।
हमारी व्यवस्था चल रही है वैसे ही चली रही है। तो तब से ही कुछ चौरासी प्रकार के लाग बाग देने में चवरी का एक टैक्स लगता था, चवरी कर लगता था, तो उसका भी टैक्स चुकाना पड़ता था।
चंवरी टैक्स, हाँ बिल्कुल लगता है।
तो उसको न चुकाने के कारण हमारे आपसी मेले से ही हमारा रिश्ता नाता जोड़ना, हाँ करते ही नहीं थे, डायरेक्ट ही बस उनसे मेले से ही रिश्ता नाता जोड़ दिया।
हाँ, वो चंवरी का आयोजन करते ही नहीं थे, वो डायरेक्ट ही उनको मेले में हाँ।
लड़का लड़की को पसंद आपस में देख लेते थे, फिर अपना रिश्ता नाता उससे करने के बाद फेरे वेरे फिर उस समय नहीं होते।
कर लिया तो तो फेरे वगैरह नहीं होते। हाँ।
बाद में हमारे समाज के द्वारा हाँ कि भाई ठीक हमारे लड़की का उधर अपना रिश्ता नाता जुड़ा हुआ है, संबंध जुड़ा हुआ है, उनसे वो नाता जुड़ गया है, तो फिर हम उस लड़के लड़कियों को एक साथ में हमारे पंच पटेलों को मिल करके बिठा करके फिर कुलदेवी के सामने उनका अग्नि संस
हाँ।
हाँ।
करवा करके फिर वहाँ पर उनको हम पगे लगा करके उनको साथ फेरे दिलवाते हैं।
सात फेरे दिलवाते।
हाँ, ये एक गोपनीयता से रखा हुआ। ज्यों ज्यों बाद में हम स्वतंत्र होते चले गए, आज हमारे पास कोई ऐसा कोई प्रतिबंध तो है नहीं है।
एक एक आपके समाज के बारे में जानकारी है, हम इंटरनेट के माध्यम से पढ़ते हैं कि आपके जैसे समाज में किसी की मृत्यु हो जाती है तो बारहवें दिन उसका अंतिम संस्कार होता है, ये क्या जानकारी है ये?
हम्म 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 हाँ, ये तो जानकारी वास्तव में जिन्होंने भी दी होगी ये सिरे से खारिज है, ऐसा कहीं नहीं है।
हाँ। हाँ। हाँ।
आज तक हमारे समाज में बारहवें दिन आज तक कोई किसी लाश को हम रोक करके नहीं रखा है।
हम्म।
हमारा तुरंत प्रक्रिया जो भी जैसे अपनी हिंदू रीति से चलती है उसी रीति के अनुसार हम तुरंत ही दाह संस्कार कर लेते हैं।
हाँ। हाँ।
या कोई हमारा कोई धूनीदार है या कोई संत महात्मा है, अगर उसके कोई देहांत हो गया है तो उस व्यक्ति को हम ज़रूर उनकी समाधि के लिए उनको हम गाड़ते हैं और उनका चबूतरा बना करके उनके लिए पूजन की व्यवस्था रखते हैं।
हाँ। हाँ। एक आपके समाज के बारे में मैंने इंटरनेट पे पढ़ा था कि जैसे शादी होने से पहले लड़का और लड़की साथ में रहते हैं, शादी से पहले बच्चा पैदा करना पड़ता है फिर शादी होती है, ये जानकारी झूठी है या सच है?
हम्म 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 हाँ, ये वास्तव में हमारी जानकारी में इधर जो हम जहाँ तक बसे हुए हैं, सिरोही ज़िले का है, पाली का है, उदयपुर का क्षेत्र है, यहाँ यहाँ एरिया के अंदर हमारे गरासिया समाज में इस प्रकार का कोई आज तक ऐसा हमारा कोई रिवाज है नहीं है।
अच्छा। हम्म। इंटरनेट पे ऐसी मतलब जानकारी मिलती है।
इंटरनेट पे ऐसे ही जानकारी दी है तो ये वास्तव में कोई झूठी है, इसको हम सत्य नहीं मान सकते हैं, क्योंकि मेरी जानकारी में हम भी इतने लंबे समय से सारे समाज के बीच में जाते हैं, कहीं ऐसा सुनने को हमें मिला नहीं है।
झूठी है। हाँ। हाँ। हम्म। हम्म।
ये हमारा निश्चित है कि भाई लड़का लड़की पसंद हो करके वो रिश्ता नाता जोड़ देते हैं, ये पसंद पर ही है। बीच बीच में किसी और ने कहा कि ना ना ये तो मर्जी पड़े जिसको खींच करके जावे, ऐसा कोई रिवाज नहीं है।
अच्छा।
ये अपना पहले से ही माता पिताओं की देख रेख, सगाई सगमन देखभाल करने के बाद में रिश्ता नाता जोड़ते हैं। और फिर हमारे समाज में एक सॉफ्ट कॉर्नर रखा हुआ है, शादी करने की जिसकी क्षमता है वो बढ़िया धूमधाम से शादी भी कर सकता है, या अपना रिश्ता नाता जोड़ा हुआ तो उस नाते के द्वारा भी हम उनको भेजते हैं।
तो मतलब ये शादी से पहले जो बच्चा पैदा करने वाली ये बात बिल्कुल सरासर झूठी है।
नहीं नहीं नहीं, ये ये बात भी भी सारी झूठी है, ऐसा कोई गरासिया हमारी जनजाति समाज में अंदर ऐसा कोई होता नहीं रहा है।
हाँ। ऐसा नहीं।
हम्म।
एक खींचान प्रथा क्या होती है? खींचान प्रथा जैसे मैंने देखा।
हाँ हाँ, ये जब इन्होंने बताई है खींचने प्रथे की बात है, तो ये मेले में जब कोई होता है उस समय काफ़ी बाजार के लोग भी हमारे मेलों में शरीक करते हैं।
हाँ। हाँ। हम्म।
उन लोगों को लगा होगा कि भाई ये लोग इस प्रकार से खींच करके लेके जाते होंगे, ऐसा नहीं है।
हाँ।
खींच करके ले जाने की आज तक हमारी प्रथा रही नहीं है। सिर्फ लड़का लड़की हमारा पसंद करता है, उसके बाद में वो स्वेच्छा से अपने एक दूसरे के साथ में साथी बन लेते हैं, जीवन साथी का चयन करने का अवसर।
एक ऐसा भी मतलब सुनने में आया कि जैसे अगर पिता की शादी नहीं हो रखी हो तो बेटे की शादी नहीं होती।
हम्म
जैसे मान लो पिता की जैसे माँ की मृत्यु हो जाती है तो पिता को दूसरी शादी करनी पड़ती है, ऐसा?
हाँ, ऐसा हमारे garasiya समाज में नहीं है। पास में हमारे गमेती समाज रहता है, उनके ज़रूर में ऐसी इस प्रकार की रिवाज की व्यवस्था है।
हाँ। अच्छा।
बाकी garasiya समाज में ऐसा कोई हमारा नहीं है।
मतलब जैसे माँ की मृत्यु हो जाती है तो उसको बाप को वापस दूसरी शादी करनी पड़ती है तभी उस बेटे का लगन होता है।
हम्म, हाँ हाँ, नहीं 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 नहीं, ऐसा नहीं है।
हम्म।
अपना वो कोई प्रतिबंध नहीं है।
अच्छा।
शादी जो भी हमारी व्यवस्था से चल रही है वैसे ही चलेगी।
ये उधर आबू रोड के साइड जो garasiya रहते हैं उनमें
आबू रोड के साइड में जो ऊपर वाले जो है गुजरात से कोई टच में आए हुए हैं, कुछ गुजरात से निकल करके आए हैं और इस गमेतियों के साथ में कुछ रहने वाले लोग हैं, उनके अंदर जरूर कहीं ऐसा पहले सुनने में आया है, लेकिन इतना अच्छा गमेती garasiya नहीं है, ये गमेती भीलों में से निकले हुए हैं।
हाँ। गमेती भी garasiya है? ऐसे इंटरनेट पे लिखा हुआ है कि लिव इन सिस्टम की तरह रहते हैं, जैसे शहरों के अंदर लड़का और लड़की साथ में रूम लेके रहते हैं और एक दूसरे को समझते हैं, उसके बाद शादी करते हैं, पहले बच्चा पैदा करना होता है, ऐसा हम पढ़ते हैं।
हाँ। नहीं, वो वो पहले ऐसा सबका नहीं है, उधर उधर है, कहीं कहीं है।
हाँ। तो garasiya भी अलग अलग है कैटेगरी के?
garasiya में भी दो तीन कास्ट होते हैं।
अच्छा।
और वैसे तो garasiya में भी छत्तीस कास्ट बनाई है, छत्तीस में भी छत्तीस हो गया, नक में से नक, नक में से नक, इस इस प्रकार से हो गया है।
और बाकी तो अपने राजस्थान की विविधता है, हर पचास किलोमीटर पे परंपरा चेंज होती है, भाषा चेंज होती है।
हाँ, वो परंपरा पचास साठ किलोमीटर पर भाषा भी चेंज होती है, कुछ परंपरा भी थोड़ा थोड़ा बहुत चेंज होता है, परिवर्तन तो है, थोड़ा बहुत होता रहता है।
हाँ। चेंज होती है, हाँ, और वेशभूषा भी, हाँ, परिवर्तन होता रहता है, राजस्थान की तो खासियत है ही है।
हाँ, है खासियत है।
हाँ, दोस्तों मेरे को यहाँ पे रहते हुए काफ़ी थोड़ा टाइम हो गया है। इनकी जो लोकल लैंग्वेज है वो तो मेरे को बिल्कुल भी समझ में नहीं आती है। इनके लोकल लैंग्वेज में ये हर चीज़ को अलग ही भाषा में बोलते हैं। जैसे सब्जी हो गई तो सब्जी में आपको क्या, आपकी भाषा में क्या कहते हैं?
हानो
हाड़नो। <laughs> दोस्तों सब्जी को ये कहते हैं हाड़नो। और कल मेरे साथ एक इंसिडेंट हुआ कि एक लड़का था, मैंने कहा वो मेरा कमीज़ देना, तो वो कमीज़ इस शर्ट को भी जुल के <laughs> तो वो समझा भी नहीं, वो बिल्कुल समझा भी नहीं कि क्या कह रहे हैं।
जुलकी जुलकी जुलकी। हाँ,
तो मैंने ऐसे इशारा करके बोला कि हाँ हाँ हाँ, जैसे माँ माँ हो गई, माँ को आप क्या कहते हो?
स्थानीय भाषा है, उसमें रात दिन का अंतर है। और ये जैसे गौर हम्म जा बोलते हैं, जिया जिया, हाँ जा जा जा, जिया का मतलब जिया, जन्म देने वाली।
जा। हाँ, माँ को ये जा बोलते हैं। तो मैं तो कन हाँ जी या, लेकिन ये हल्के ऐसे ही हूँ।
न जैसे जैसे जमाई हमारे आते हैं, जमाई आते हैं तो सासू जी पाँव पाँव लगती है उधर से, हाँ, पाँव पाँव हाथ नहीं लगाती, ऐसे झुकती है।
<laughs> हाँ। अच्छा। अच्छा, सासू जी सामने झुकते हैं।
हाँ, सासू जी झुकती है तो जमाई बोलता है ज्वार, तो सासू बोलती है अखी अजमो।
हाँ।
इसका अर्थ ये होता है कि ये बेटे मेरे अजमा का दूध पिया हुआ है, इस दूध को मत लजाना, वीरता दिखाना और अच्छे कर्म करना, हाँ, देश के लिए या समाज के लिए अच्छा काम करना, ये वो बोलती है माँ।
हाँ। लजाना। अच्छे कर्म, अच्छा कर्म, अच्छा। और कोई ऐसी जानकारी जो आपके समाज कोई अलग हो, अनोखी हो, जैसे कि सिर्फ ये हमारे समाज में ऐसा एक अनोखा होता है, ऐसा कोई आपके ध्यान में हो तो कोई?
वैसा तो वो सड़िता वाला हमारा परंपरा अभी भी है।
अच्छा।
जैसे कहीं मर्डर हो गया तो सड़ीता करके जाते हैं।
हाँ। सड़ीता कैसे मतलब?
सड़ीता मतलब सड़ाई करके ढोल बजाते हैं, मर्डर हो गया तो ढोल बजाते हैं, सारे हथियार वगैरह लेके जाते हैं फौज की फौज।
हम्म। अच्छा।
तो वो परंपरा प्रशासन का कानून के भी, भी, भी काम में नहीं आता, वो समाज स्तर का कानून काम में आ रहा है।
हाँ, जैसे आपके आपके रिश्तेदार का किसी ने बाहर वाला,
प्रशासन गोलियां चलाते तो भी, तो भी देना ही देना है किसी भी कारण उसको ये
जैसे मान लो आपके समाज के आदमी को किसी ने बाहर वाले ने मार दिया है तो आप फिर सड़ीता करते हो?
मार दिया, सड़ीता करके जाते हैं।
अच्छा।
तो उसमें उसमें बड़ा नुकसान होता है।
हाँ।
तो हम उसको अब धीरे धीरे परिवर्तन ला रहे हैं समाज स्तर पे, कैसे भी करके दूसरे कल्चर में लाना चाहते हैं, लेकिन अभी नहीं आ रहा है।
कर रहे हैं। हाँ।
अभी तो हम हम इक्के दुक्के हैं, तो ज़्यादा मेजोरिटी उनकी रहती है, तो हमें हमें भी कभी कभी मजबूर होना पड़ता है।
हाँ। हाँ।
ये स्थिति भी बनती है।
और ये कच्चे घर इसीलिए बनाते हैं कि भाई कहीं आसपास चेंज भी करना पड़े।
चेंज भी करना पड़ता है। दूसरी क्या है, उसमें हमारा समाज स्वाभिमान समाज है, स्वाभिमान समाज है।
अच्छा।
इतना बड़ा मकान बना देगा तो उसमें से कोई ना कोई गलती कर लेता है तो फिर भगना पड़ता है।
हाँ। हाँ। भगना पड़ता है।
तो एक तो ये चीज़ है।
हाँ।
दूसरी चीज़ उसमें अनावश्यक खर्च भी होता है। हाँ, तो आ, आ, हम प्र, प्रकृति की देन में जीना चाहते हैं, स्वाभिमान लोग हैं।
अनावश्यक खर्च होता है। प्रकृति की देन में जीते हैं। हाँ।
और दूसरा कि इसमें खर्च करेंगे तो अब तो हमारे लोग समझने लग गए हैं कि दीवारों में निर्माण करने से नहीं, व्यक्ति का निर्माण होना चाहिए, बच्चों का पिछली पीढ़ी का निर्माण होगा तो अपने देश का भी निर्माण होगा उसके साथ साथ।
हाँ। हाँ। देश का हाँ।
ये भी मानसिकता अब आ रही है लोगों में इस प्रकार से।
अच्छा अच्छा अच्छा।
गमेती गरासिया नहीं है, ये गमेती भीलों में से निकले हुए हैं।
हम्म। अच्छा।
गमेती भील है।
जैसे गमेती कैसे बनते हैं जैसे?
गमेती का उनका एक खान पान का तरीका देख लो।
अच्छा।
गमेतियों में क्या होता है कि आज जो हिंदू समाज में कई बड़े छोटे बड़े का मांस का सेवन करने वाले लोग हैं, तो इधर गरासिया समाज में अधिकतर लोग बकरे का सेवन करते हैं।
हाँ। ठीक है।
गमेतियों का खाना है वो भैंसों का खाना है।
हाँ।
तो ये एक प्रकार से वो भी कहीं ना कहीं कहते तो मुसलमानों के समय से ही छूटे होंगे या उस समय उनको खिलाया है, तब से वो भी कहते कहीं न किसी समाज में से निकले ही हैं।
हाँ। हाँ।
आखिर उनके भी गोत्र परमार है, सोलंकी है, तो कहीं ना कहीं वो राजपूत कम्युनिटी में से निकले हुए हैं, है वही है।
हम्म। लेकिन वो मुगलों के टच में आ गए।
मुगलों के टच में आ गए, उनके टच में आने से उनको भी वो खान पान वो हो गया।
हाँ, वो हो गया।
कहीं कहीं ऐसा सुनने को भी आया था कि कहीं गोमांस का भी सेवन पहले करते थे, आज ऐसा नहीं हो रहा है, लेकिन भैंसे का सेवन जो करते हैं तो उससे उनका, उन खान पान से उनको फिर इस प्रकार से वो नाम दर्जा दिया हुआ है।
हाँ। हम्म।
गमेती गरासिया भी हैं, डामोर गरासिया भी हैं, अलग अलग प्रकार के गरासियों की जो इम्यूनिटी जो बनी हुई है, ज्यों ज्यों जो अपने स्तर से गिर गए हैं, इसलिए उनका नाम ही वो गिरने से वो गिरासिया ही पड़ा है इनका।
हम्म। जिस तो आप उनको मतलब थोड़ा छोटा नीचे समझते हैं।
हम्म। हाँ भाई देखो ऐसा है कि जो हमारे खान पान के व्यवहार में नहीं आता है तो बहुत अपन से थोड़ा सा दूर ही रहेगा।
हाँ, दूर ही रहेगा।
फिर अपना रिश्ता नाता वही है, हमारी परंपरा रही है, रिलेशन नहीं बनाएंगे।
तो उनसे आप मतलब रिलेशन नहीं बनाते, बहन बेटियों का रिलेशन।
बहन बेटियों का रिश्ता नहीं है। बहन बेटियों का रिश्ता हमारा जहाँ कहाँ होगा, जहाँ भाना व्यवहार है, रोटी बेटी का रिश्ता है, वही हमारा रिश्ता नाता भी होता
हम्म। विशेष आपका जो भोजन है वो बकरे का रहता है, मतलब शादी ब्याह वगैरह हो तो।
है। <clears throat> विशेष शादी ब्याह में अधिकतर
हम्म।
जहाँ जहाँ मेल मिलाप करना है तो उसके लिए बकरे का बलि तो चढ़ाते ही हैं।
हाँ।
बकरे का कहीं ना कहीं उनको भोजन देने की प्रथा पहले से चली आ रही है तो आज तक वो चली रही है। लेकिन काफ़ी संख्या में आज हम संत प्रवृत्ति में भी काफ़ी हो चुके हैं। मैं ही बता दूँ, हमें हम शाकाहारी शाकाहारी हमारे दादा से हुए हैं।
जैसे जैसे आप शाकाहारी हो। अच्छा।
तो अपने इस एरिए के अंदर पाली है, सिरोही का है, अबरोड का, जहाँ जहाँ हम मंडल के भाविक बने हुए हैं, अनूपदास जी के हम सारे भगत हैं। तो उस भगत पंथ में हम चल गए हैं। जहाँ जहाँ हमारे पंचरंगी ध्वजा जिस घर पर लगी रहेगी उस घर के अंदर मांस मदिरा का सेवन नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा। और सारी व्यवस्था पूजा पाठ धर्म पद्धति से हम व्यवस्थित रूप से चलेंगे।
सही।
दूसरी, यहाँ जो जितना भी आजकल जो एजुकेशन का स्तर है, हम जिस कंडीशन में हैं थे उससे आज थोड़ी हमारी स्थिति लग रही है कि हम एजुकेशन में थोड़े से धीरे धीरे आगे आगे बढ़ रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं।
आगे बढ़ रहे हैं, सही।
पहले हमारी यह व्यवस्था नहीं थी, दूरस्थ स्कूल थी, पिंडवाड़ा दूर जाना आना करना था, फिर कुछ हाँ रास्ते भी नहीं थे।
यहाँ तो रास्ते भी नहीं होते थे।
फिर हम जैसे कुछ लोग इस कल्याण आश्रम से जुड़े, तो वनवासी कल्याण परिषद की जो ये शाखाएं चल रही है, राजस्थान का एक पूरे अपने दक्षिण राजस्थान है, यहाँ पर सात आठ जिलों के अंदर जनजाति समाज बैठा हुआ है, भील, मीणा, गरासिया जो भी है, इनके उत्थान के लिए इस संगठन से भी जुड़े तो संगठन ने भी प्रयत्न किया है कि भाई शेष अपना हिंदू समाज का ही अभिन्न अंग है, किसी कारणों से पीछे रह गया है, तो इनके लिए क्या कर सकते हैं। बाकी बाहर के जो ईसाई गतिविधियां भी इस क्षेत्र में कहीं न कहीं प्रवेश करती है, तो वो उनको जबरन के तो चिकित्सा या सेवा का बहाना ले जा करके उनको धर्म परिवर्तन का भी काम कर सकते हैं, कहीं न कहीं ऐसी स्थिति होती है। डूंगरपुर बांसवाड़ा में ऐसी देखने को मिली है, अपने इस एरिया में तो नहीं है, आप रोड साइड में कहीं पेड़ पचा रहे हैं, तो ऐसा जालसाजी करके समाज से तोड़ने का काम करते हैं। तो अपना ये संगठन है, ये इसके माध्यम से हम सोचते हैं कि भाई चलो अपने जंगलों में रहने वाला है, ये भी समाज अपना ही है, हम सब एक हैं, वन पुत्र हैं।
वन पुत्र है।
अब एक वन में रहने वाला, एक नगरवासी, शहरवासी, वनवासी, सब हम सब एक हैं, और है तो एक ही, पूर्वज तो सबके एक ही है।
पूर्व सबके।
किसी कारणों से पीछे रह गए, एजुकेशन से कारण से रह गए, हमने वो अपनी पुरानी परंपरा से ही रह गए, सब इसमें हम सुख हैं। खेती करनी, पशुपालन करना, इसमें हम मस्त रहते थे, कोई अपनी जितनी आवश्यकता इतनी महसूस भी नहीं करते थे। आज भी आप लोग देख सकते हो इस घरों के अंदर हमारी जैसी व्यवस्था है, ठीक है, सरकार से मिल रही है तो है, नहीं तो अपनी परंपरा से जो अपना घर बना हुआ है उसमें ही रहना है। शेष इतनी भौतिक सुख सुविधा की ओर दौड़ने का प्रयत्न हम कम करते हैं। प्रकृति की गोद में रहते हैं तो प्रकृति के अनुसार ही चलना चाहिए, ज़्यादा प्रकृति का दोहन नहीं होना चाहिए, उसके आधार पर हम हमारा जीवन चलना चाहिए, तो लंबे काल तक हम चल सकते हैं। लेकिन अब धीरे धीरे पिछले वाला जनरेशन है, इसमें हम देख रहे हैं कि मैं भी जहाँ जहाँ जिस शिक्षण संस्था में हूँ, हमारी बालिकाओं की संख्या बालकों से ज़्यादा है। और यूँ भी देखें तो हमारे इस क्षेत्र में हमने हमारी प्रथा बना के रखी हुई है कि हमारे घर के अंदर बेटी हो चाहे बेटा, सबके लिए समान स्तर।
समान
हाँ, कुछ हम प्रकृति के अनुसार चलते हैं तो थोड़ी समस्या आ रही है, बाल विवाह तो नहीं हो रहा है, लेकिन निश्चित आयु के समय के अनुसार प्रकृति का क्या कहता है उसके अनुसार मान लो बालिका अठारह साल की हो रही है या सोलह साल की भी हो रही है, कभी जा सकती है ससुराल के ऊपर उनको भेजने का ऐसा है कहीं भाई मान लो से कम हाँ हो तो ही भेजे, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है।
हाँ, वो कोई नहीं है कि बैठा रहा वो हो तो ही भेजे।
तो अब जाकर के व्यवस्था बढ़िया सुधर रही है, कोई ऐसा बचपन से ही बालिकाओं को भेजें कि ऐसा नहीं था। पहले व्यवस्था थी कि भाई कहीं आवश्यकता होती थी तो उस समय कर लेते थे। अब पहला रिश्ता नाता करने वाला अब तुरंत कर लेते हैं युवा होने पर, और शादी ब्याह धूमधाम से हम करते भी हैं। तो ऐसा पारंपरिक नृत्य है और वो भी अपनी कहीं शूरवीरता का है, कहीं न कहीं किसी घटना विशेष से जुड़ा हुआ है, और उस वाला नृत्य के साथ में हमारा जोश खरोश के साथ में उसको बनाते हैं। ये परंपरा ठेठ से रही है तो करते ही हैं। और हमारी वेशभूषा भी हमारे आज तक देखो लोग पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं तो सारे अपने वेशभूषा तो मॉडर्न टाइम तो फैशन आई है, लेकिन सामाजिक कार्य में हमारी पुरानी परंपरा की जो वेशभूषा है उसी को हम पहन करके जाएंगे, वही पहनेंगे।
आप मॉडर्न टाइम के फैशन हाँ, वही पहनेंगे।
शादी ब्याह में जाएंगे, मौत वरण पे भी जाएंगे, वहाँ हमारे परंपरा जो भी हमारी धोती अंगरखा पगरखा महिला है, हमारे पूरी घाघरा है, जुल्की जो हम कहते हैं ओढ़नी है, ये पूरा परिधान है, आज उस परंपरा के अनुसार ही जाते हैं।
हाँ, वो कोई धार्मिक काम हो या फिर शादी ब्याह हो।
हम्म। हाँ, शादी ब्याह हो तो हमारी पारंपरिक पोशाकों को ही धारण करते हैं। बाकी अपने काम धंधे से जा रहे हैं तो किसी न किसी काम धंधे में तो मॉडर्न युग में चल रहा है तो उसी के अनुसार ही चलते हैं।
हाँ। तो दोस्तों ये बातें थी जो आपने बहुत सारी दलपत सिंह जी से जानी। इनका बहुत बहुत धन्यवाद अपना कीमती समय हमें देने के लिए। और दोस्तों इसी प्रकार की आगे भी वीडियोज़ आपको आदिवासियों से जुड़ी हुई और विलेज लाइफ से जुड़ी हुई मिलती रहेगी। तो अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और इस जानकारी को आप देश के कोने-कोने तक ज़रूर पहुंचाना, क्योंकि दोस्तों मैं इन अरावली पर्वतमाला के जंगलों में पहुंचा हूं और ऐसी शानदार जानकारी मुझे भी पहली बार जानने को मिली है, जो कि हमें किताबों में कहीं ना कहीं नहीं पढ़ाई जाती है। वही रटा रटाया पढ़ाया जाता है कि इनके घर को घेर कहते हैं, इनके जो मुखिया होते हैं उनको मुखिया को क्या कहते हैं, पटेल बोलते हैं।
पटेल।
ये रटी रटाई वही चीज़ें पढ़ाते हैं। तो कुछ अंदरूनी चीज़ें हैं जो हमने इनसे जानी। तो इस प्रकार की जानकारी अपने चैनल पर आती रहेगी, तो आप हमारे चैनल से लगातार जुड़े रहें। आज का वीडियो अंत तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।